अब असी दूसरा लेटर आड़ा सिखांगे कि आड़ी नू किस तरह लिखना है सो जो दो आड़ा लिखना है तुसी तरह सब तो पहला तुसी इस लाइन त्याओना है असी की करना है पहला चोठी लाइन नीचे आवाँगे गोडा कार करिती वढ़ा अवाँगे उपर जावाँगे इस लाइन देना टाच करना पहली बर तुसी टाच कीता सी, दुजी बरी टाच नहीं करोगे फिर नीचे आओगे और फिर आख एदे विच दो चीजाने, जो पहली ये गोडाकार करितियसी बनाई है ये थोड़ी छोटी होएगी, दूसरी थोड़ी जिवड़ी होएगी पहली लाइन देनल टाच नहीं करेगी, दूसरी लाइन देनल टाच करेगी ताहिए निक्ञा निक्ञा गल्ला तुसी अपने बच्चयानों चंगी तरह समझाओंगा ने ताकि योँ हो एक सही अते बेहतरीन फॉर्मेशन सेख सकन फिर तो देखो छोटी लाइन तो शुरू करांगे छोटी गोड़ा का रकरीती लाइन उपर चलीगे फिर नीच्चे आवाँगे वड़ी गोड़ा का रकरीती लाइन उपर चलीगे फिर सिद्धी लाइन फिर छोटी लाइन फिर तो देख दें आपा त्यानल देखिए नीचे आवाँगे छोटा गोड़ा उपर जावाँगे फिर नीचे आवाँगे वड़ा गोड़ा उपर जावाँगे फिर सिद्धी स्टेंडिंग लाइन फिर स्लीपिंग लाइन चूटी किनना चीजाना ख्याल रखना है सबतुच पहला एह गोड़ा छोटा होएगा दूसरा गोड़ा वड़ा होएगा पहला गोड़ा लाइन देना नीचे वाड़ी लाइन देना टाच नहीं करेगा दूज़ा टाच करेगा पहले वर जी तो गोड़ा बना के लाइन उपर जाओगे उपर वाड़ी लाइन देला टाच करेगी दूजी वरी टाच नहीं करेगी ता इन चीजा नो तुसी बच्चे नो अराम नाल समझाओना है उस तो बाद बच्चे गलती की कर देने ओ देख दे हाँ बच्चे की कर देने सबतो पहला निच्चे गोड़ा फिर निच्चे गोड़ा फिर ऐ करके यह देखनो ता आड़ा ठीक लग रहा है पर जेकर आसी इस दिफारमेशन देखिये ता ओहो बिल्कुल सही नहीं है ता करके कोशिश करो बच्चे नों कैसी सही फॉर्मेशन सिखा सकी है उमीद है कि तो नों आड़ी दी फॉर्मेशन चंगी तरह समझा गई है और तुसी बच्चे नों अच्छी तरह सिखा होगी फिर तक और देख देया तन वाद खोश रहो तन दरुस रहो